Hello and welcome to my YouTube channel. जैसा कि आपको पता है कि हमने यूनिट नंबर वन में जो मोस्ट ऑफ the topics हैं उनको कवर अप किया है। अब जो हमारे टॉपिक्स रह गए हैं वो है social change, modernisation, industrialisation, globalisation. लेकिन जो पहले के यूनिट्स थे वो यूनिट वन वो एक दूसरे के साथ इंटर रिलेटेड थे। अब जो हम यूनिट स्टार्ट करने जा रहे हैं वो एक अलग से यूनिट है, लेकिन आपके सिलेबस में यूनिट नंबर वन के साथ रखा गया है। इसकी जो अंडरस्टैंडिंग है वो उस उन टॉपिक से थोड़ा हटके हैं। तो चलिए आज समझते हैं हम Social change को, उसके बाद हम मॉडर्नाइजेशन को समझेंगे। तो इस वीडियो में हम आज क्या सीखेंगे? इस वीडियो में आज हम ये सीखेंगे कि Social change क्या होती है, इसकी मीनिंग क्या है, definitions क्या है, सोशोलॉजी में Social change किसे कहते हैं, इसके characteristics क्या है। ठीक है, तो चलिए चलते हैं और समझते हैं कि Social change क्या होती है। Social change की सिंपल मीनिंग एंड definitions क्या है। देखिए, Social change का मतलब होता है एनी अल्टरेशन। आपको सिंपल याद रखना है, कोई चीज़ है, कोई भी ऑब्जेक्ट है, कोई भी जो भी सोसाइटी में है, उसकी अल्टरेशन हो गई, यानी अल्टरेशन मीन चेंज, डिफरेंशिएशन, वो डिफर हो रहा है, जो पास्ट में था प्रेजेंट में अलग है, ठीक है, उसकी डिफरेंशिएशन है। मॉडिफिकेशन, जो चीज़ थी उसमें और एक चेंज हो गई, ठीक है, उसको हमने मॉडिफाई किया। That takes place in a situation, किसी भी situation or an object. Simple इसकी मीनिंग है, ये इसकी लिटरल मीनिंग है। क्या होती है Social change? Any alteration, कोई भी चेंज आपने की, किसी, किस कोई भी चेंज, डिफरेंशिएशन, उसकी डिफरेंशिएशन है, मॉडिफिकेशन की, उसमें मॉडिफाई किया चीज़ों को, that takes place जो होती है किसी भी सिचुएशन में आ रही किसी ऑब्जेक्ट में, उसे हम क्या बोलते हैं? उसे हम बोलते हैं Social change. लेकिन बट सोशोलॉजी में हम Social change किसे कहते हैं? Sociology change takes place in human interaction, याद रखना। सोशोलॉजी में हम Social change किसे बोलते हैं? सोशोलॉजी में हम Social change बोलते हैं जब ह्यूमन इंटरेक्शंस में चेंज होती है, जो आपस में इंटरेक्शन होती है इंडिविजुअल्स की। इंडिविजुअल्स आपकी इंटरेक्शन, आप बोलोगे सर कैसे? आपकी इंटरेक्शन आपकी फैमिली में, पेरेंट्स के साथ, ब्रदर्स के साथ, आपकी फैमिली में, आपके स्कूल में, आपके कॉलेज में, आपकी सोसाइटी में, ओवरऑल जब आपके इंटरेक्शन में चेंज आती है, हम किसी को कहते हैं ना सिंपली सोसाइटी में कि तुम चेंज हो गए हो। Why we will we say you are changing, तुम चेंज हो रहे हैं क्यों? क्योंकि उसका जो बिहेवियर होता है, उसका जो इंटरेक्शन होता है वो चेंज होता है। वो आपके साथ अच्छे से बिहेव करता था, फ्रेंड था, आप उनके साथ एंजॉय करते थे, लेकिन धीरे धीरे वो क्या कर रहा है, आपसे दूर हो रहा है, तो आप उसे बोलते हैं आप चेंज हो रहे हो। Why you are saying you are changing? Because उसका जो इंटरेक्शन था, उसका जो इंटरेक्शन का तरीका था वो चेंज हो रहा है, तो उसे ही हम कहते हैं चेंज टेक्स प्लेस जब ह्यूमन इंटरेक्शन।
जब ह्यूमंस के इंटरेक्शन में चेंज आती है हम कहते हैं Social change sociology में, ठीक है। एंड इंटर रिलेशंस, और आपके रिलेशंस में भी जब चेंज आती है, ठीक है, आपकी डिफरेंट रिलेशंस में चेंज आती है, आपके नए रिलेशंस बनते हैं, आपके पुराने रिलेशंस खत्म होते हैं, नए रिलेशंस बनते हैं, हम क्या कहते हैं, चेंज हो रही है सोसाइटी में, ठीक है। तो simply change takes place in human interaction. जब ह्यूमन इंटरेक्शन में चेंज आए और इंटर रिलेशंस में चेंज आए, हम क्या कहते हैं, ये है सोशियोलॉजी में Social change. वाई, क्यों कहते हैं? Because हम कहते हैं इस तरीके से भी sociology, society is a web of social relation. Society जो है ये वेब है सोशल रिलेशंस की, इसमें बहुत सारे रिलेशंस एग्जिस्ट करती है, ठीक है। जैसे आप है, आपकी relation family, parents, brothers, sisters, friends के साथ, प्ले ग्रुप्स के साथ, कॉलेज फ्रेंड्स के साथ, स्कूल फ्रेंड्स के साथ, यूनिवर्सिटी फ्रेंड्स के साथ, ठीक है, रिश्तेदारों के साथ, कज़न्स के साथ, पैरेलल कज़न्स के साथ, ठीक है। तो हम क्या कहते हैं, सोसाइटी वेब है सोशल रिलेशंस की। जब सोसाइटी वेब है सोशल रिलेशंस की, तो हम क्या कहते हैं, जब सोशल रिलेशनशिप्स में चेंज आएगी तो हम क्या कहते हैं सोशियोलॉजी में, सोशियोलॉजी में हम कहते हैं Social change, ठीक है। वही मैंने यहाँ लिखा है, society is a web of social relation, ये आपको याद होगा, ये मैकलीवर ने कहा था। फिर हम क्या कहते हैं, Social change is used to desirable variation. जब एक डिजायरेबल वेरिएशन आती है, सर डिजायरेबल का मतलब, डिजायरेबल याद रखना, मैंने आपको इससे पहले मोर्स फोकवेज में डिजायरेबल मतलब which is accepted in society, जो सोसाइटी एक्सेप्ट करती है वो चेंजेस नहीं, आप वो चेंजेस लाओगे जो सोसाइटी एक्सेप्ट नहीं करेगी, तो उससे क्या होगा, उससे आपका एलिनेशन हो जाएगा कि आप सोसाइटी में अकेले रह जाओगे। वो चेंजेस, वो चेंजेस जो डिजायरेबल, वो वेरिएशंस जो सोसाइटी में एक्सेप्टेबल है, किसमें, in social interaction, social process and social organisation. वो चेंजेस जब आए, डिजायरेबल चेंजेस आए, आए किसमें, सोसाइटी में, सोशल प्रोसेसेस में चेंज आए, सोशल सोशल ऑर्गेनाइजेशंस में चेंज आए, ठीक है, एंड सोशल प्रोसेसेस में चेंज आए। आपके इंटरेक्शन में, आपके प्रोसेसेस में, सोशल प्रोसेसेस क्या होते हैं, आपके कोऑपरेशन में चेंज आए, आपके कंपटीशन में चेंज आए, आपके कॉन्फ्लिक्ट में चेंज आए, सोशल प्रोसेसेस, कोऑपरेशन, कॉन्फ्लिक्ट। आपके कोऑपरेशन, आप अपने फ्रेंड्स के साथ कोऑपरेट कर रहे थे पहले, अब आप नहीं कर रहे हो, तो आपके कोऑपरेशन में चेंज है, आपके सोशल प्रोसेस में चेंज है, आप कॉन्फ्लिक्ट में इन्वॉल्व हो गए, आपकी एसिमिलेशन हो गई, ठीक है। तो हम क्या कहते हैं, social change is used to desirable variation. जब सोसाइटी के सोशल रिलेशंस में चेंज आती है, डिजायरेबल चेंज आती है, हम क्या कहते हैं, Social change आ गई है, ठीक है। सिंपल, बहुत इजी है। नेक्स्ट में चलते हैं definitions को। अब हम समझते हैं कि सोशल definitions क्या है, सोशियोलॉजिस्ट, सोशियोलॉजिस्ट क्या बोलते हैं Social change को, ठीक है। डिफरेंट सोशियोलॉजिस्ट की व्यू को देखते हैं। एमी जोन्स क्या कहते हैं, वो कहते हैं social change is is term, ये वो टर्म है यूज्ड टू डिस्क्राइब, जिसको हम यूज करते हैं डिस्क्राइब करने के लिए किसको, वेरिएशंस। वेरिएशन आप समझते हो, ये छोटा है ये बड़ा है, ठीक है, ये इसकी रिलेशंस बहुत बड़ी है, इसकी रिलेशन छोटी है, ठीक है, छोटा बड़ा, तो वेरिएशंस इन आर मॉडिफिकेशन, किसी चेंज, किसी चीज़ में चेंज, मॉडिफाई आपने किसी चीज़ को किया, और are of any any aspect of the social process. ये कहते हैं जोन्स Social change जो है, ये टर्म हम यूज करते हैं, हम डिस्क्राइब करते हैं वेरिएशंस, हम कहते हैं वेरिएशन हो गई, मॉडिफिकेशन हो गई, किस में, इन्हीं आस्पेक्ट, किसी भी आस्पेक्ट में, किसके, सोशल प्रोसेस में। सर सोशल प्रोसेस क्या होता है? सोशल प्रोसेस आप याद रखो, कोऑपरेशन, जब आप कोऑपरेशन करते हो, कंपटीशन करते हो, ठीक है, स्टूडेंट्स का कंपटीशन, कॉन्फ्लिक्ट, कॉन्फ्लिक्ट लड़ाई झगड़ा, एसिमिलेशन, एसिमिलेशन मतलब जब आप एसिमिलेट हो जाते हो, कोई नया कल्चर अडॉप्ट करते हो, कोई नई चीज़ें, हेयर स्टाइल आप चेंज करते हो, कोई ड्रेस पैटर्न आप किसी का फॉलो करते हो, ठीक है, एसिमिलेट हो जाते हो आप, वो इनको हम बोलते हैं सोशल प्रोसेसेस। तो ई एम जोन्स क्या कहते हैं, ये वो टर्म है जो हम यूज़ करते हैं वेरिएशन के लिए, मॉडिफिकेशन के लिए, किसके लिए, एनी एस्पेक्ट, किसी भी एस्पेक्ट में सोशल प्रोसेस, आपके सोशल प्रोसेस में कोई भी चेंज आए, आपके कॉपरेशन में चेंज आई, आपके कंपटीशन में चेंज आई, आपके कॉन्फ्लिक्ट में चेंज आई, आपकी एसिमिलेशन हो गई, तो हम क्या बोलेंगे इन एस्पेक्ट्स में जब चेंज आएगी तो हम क्या बोलेंगे, आप में Social change आ गई, ठीक है। सोशल पैटर्न, समाज के पैटर्न्स में चेंज आ गई, how to behave, इसमें चेंज आ गया। जैसे हम अभी देखते हैं जो नई जनरेशन आई है उनमें क्या कहते हैं, इनमें मॉरल वैल्यूज़ बहुत कम है। वाई? Because वो सोशल पैटर्न्स को फॉलो नहीं करते हैं, they don't like, कभी-कभी वो बुजुर्गों के साथ डिसरेस्पेक्ट करते थे, तो उनको वो सोशल सोशल पैटर्न्स को ब्रेक डाउन करते हैं, तो उसमें चेंज आ गई, हम क्या बोलेंगे, Social change आ गई। सोशल इंटरेक्शन, समाज में इंटरेक्शन करना, जो मैंने आपको अभी सिखाया, आपके ग्रुप में कोई इंडिविजुअल है वो आपके साथ अच्छे से बिहेव कर रहा था, अच्छे से इंटरेक्शन कर रहा था, लेकिन अचानक से उसमें चेंजेस आ रहे हैं। और सोशल ऑर्गेनाइजेशन, सोसाइटी के जो ऑर्गेनाइजेशन हैं, ठीक है, जो भी ऑर्गेनाइजेशन सोसाइटी में, उनमें किसी भी एस्पेक्ट में अगर चेंज आएगी, यानी इसने क्या कहा, इसने जोन्स ने कहा ये वो टर्म है जो हम यूज़ करते हैं वेरिएशन के लिए, मॉडिफिकेशन के लिए, किसी भी in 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 aspect, in any aspect आप अगर इन में चेंज आएगी, किस में, सोशल प्रोसेसेस में चेंज आएगी, सोशल पैटर्न्स में चेंज आएगी, सोशल इंटरेक्शंस में चेंज आएगी और सोशल ऑर्गेनाइजेशंस में चेंज आएगी, तो हम ई एम जोन्स के मुताबिक क्या कहते हैं, हम कहते हैं सोशल, ई एम जोन्स क्या कहते हैं, तो फिर हम कह सकते हैं Social change आ गई है सोसाइटी में, जिसको उसी को हम Social change कहेंगे, ठीक है। फिर किंग्सली डेविस को देखेंगे, इसने कहा by social changes meant only such alterations. इसने कहा Social change का मतलब होता है वो सच, ये अल्टरेशंस यानी ये changes as occur in society, जो सोसाइटी में होती है, sorry in as occur in social, जो सोशल ऑर्गेनाइजेशंस में आती है, उसने भी यही कहा है, याद रखना।
सोशल ऑर्गेनाइजेशन, समाज की जो ऑर्गेनाइजेशन है उनमें चेंजेस आ रही हैं। That is structure. वो क्या होता है? इसने कहा जब सोसाइटी के स्ट्रक्चर में चेंज आए and functions of the society, society कैसे फंक्शन करती है और सोसाइटी का स्ट्रक्चर कैसा होता है। देखो अगर आप सोसाइटी को देखो, फैमिली, मैरिज, किनशिप आपने पढ़ा, ठीक है, एजुकेशन, हेल्थ, ट्रांसपोर्ट, कम्युनिकेशन, ये चीज़ें जो सोसाइटी में है इसको सबको हम क्या बोलते हैं? स्ट्रक्चर है ये सोसाइटी का, ठीक है। और ये फंक्शन करते हैं, ये जब काम करते हैं, फैमिली, जब फैमिली मैरिज होती है किसी की तो फैमिली बनती है, फैमिली इंडिविजुअल्स देती है सोसाइटी को, वो डिफरेंट इंस्टीट्यूशंस को देती है। अगर इस फंक्शन और इस सोसाइटी के स्ट्रक्चर में भी चेंजेस आए, ठीक है, सोशल कंट्रोल होता है प्लीज़, अगर इसमें चेंजेस आ रही हैं तो किंग्सली डेविस ने क्या कहा? किंग्सली डेविस ने कहा उसी को हम जब कोई भी अल्टरेशन चेंज होगी सोशल ऑर्गेनाइजेशन यानी कि that is structure, structure में चेंज होगी या फंक्शंस ऑफ सोसाइटी में, उसी को हम क्या कहेंगे? Social change कहेंगे। ये किसने कहा? किंग्सली डेविस ने। अच्छा सर, इनको याद रखेंगे कैसे? इन definitions को आपको याद नहीं रखना है, याद रखना है इनको हाईलाइट करना है, इन चार पॉइंट्स को। एम जोन्स की डेफिनेशन को याद रखना, social patterns, social process, social interaction, social organisation. इसने क्या कहा है किंग्सली डेविस को? Structure and functions of society, ठीक है। इसी तरह से याद रखना, पूरी डेफिनेशन याद नहीं रखनी, कुछ की टर्म्स को पकड़ो। अच्छा, फिर मजुमदार ने क्या कहा? मजुमदार ने कहा social change may be defined as a new fashion. Sir fashion क्या यही फैशन होता है? हम सोशियोलॉजी में फैशन इसी को कहते हैं जो हम आम लेमैन टर्म में कहते हैं fashion, dress pattern, hair style, ठीक है। नो, सोशियोलॉजी में हम फैशन कहते हैं वैल्यूज़ को और बिलीफ्स को, याद रखना, ठीक है। मजुमदार ने कहा social change may be defined as a new fashion. ये नया फैशन यानी नए वैल्यूज़, नए बिलीफ्स आ गए हैं सोसाइटी में। आप बोलोगे सर कैसे बिलीफ्स, नए वैल्यूज़? जो पहले वैल्यूज़, जो पहले कंसिडर किया जाता था राइट, आज वो राइट कंसिडर नहीं किया जाता। जैसे चाइल्ड मैरिज पहले राइट थी, आज वो ठीक नहीं है। सती सिस्टम हमने पढ़ा, आज वो ठीक नहीं है। ट्रिपल तलाक हमने पढ़ा, वो आज इस सोसाइटी में गलत है, ठीक है। तो वैल्यूज रिप्लेस हो गए। Then beliefs, जो पहले बिलीफ कंसिडर किया जाता था वो आज बिलीफ्स नहीं है, उनमें भी चेंज हो रही है। तो social change may be defined as a new fashion, नए चीज़ें आ रही है, नया फैशन, नए वैल्यूज आए, नए बिलीफ्स आ रहे हैं, और मोड, नए मोड्स आ रहे हैं। इधर इनको मॉडिफाई किया जाता है, यानी पुरानी चीज़ों को मॉडिफाई करके नई चीज़ें लाई जाती हैं, ठीक है। आर रिप्लेसिंग द ओल्ड, यानी पुरानों को जो पिछले वाले वैल्यूज थे उनको नए नए वैल्यूज लाए जा रहे हैं, नया लाया जा रहा है, उनको रिप्लेस किया जा रहा है। In the life of people, किन के लोगों की जिंदगी में, or in the operation of society, यानी कि सोसाइटी का जो सोसाइटी जो ऑपरेट करती है उनमें चेंजेस लाए जा रहे हैं। तो उसी को मजुमदार ने क्या कहा? चेंज। यानी मजुमदार को आप कैसे याद रखोगे? इसने कहा है, इसने न्यू फैशन कहा है, नए वैल्यूज, नए बिलीफ्स, ठीक है।
बहुत ईजी है, उतना डिफिकल्ट नहीं है ये। तो then उसके बाद मैकलीवर ने क्या कहा? मैकलीवर ने कहा Social change में social change refers to a process, ये वो प्रोसेस होती है या रिस्पॉन्स होती है to many types of changes. जब बहुत कुछ मेनी टाइप्स ऑफ चेंजेस आती है to change is man made conditions of life, किसमें? जो man made conditions of life है, to change in the attitude, sorry, अच्छा then attitude, इनमें चेंजेस आएगी आपकी, आपका एटीट्यूड चेंज होगा, आपके बिलीफ्स चेंज होंगे, and to change that go beyond, वो चेंजेस आपके कंट्रोल में नहीं होंगे, बियॉन्ड द ह्यूमन कंट्रोल, ठीक है। सिंपल क्या याद रखना है, process response to many types of changes. Social change का मतलब होता है ये हम क्या किसको कहते हैं अकॉर्डिंग टू मैकलीवर, ये response many types of changes to change in the man made conditions of life, जो इंसानों ने man made conditions of life में उनमें चेंजेस आ गई हैं, ठीक है। चेंज इन द एटीट्यूड, आपके एटीट्यूड में चेंज आ गई, बिलीफ्स ऑफ मैन, आपके बिलीफ्स में चेंज आ गई, and to change go beyond, वो चेंज ह्यूमन कंट्रोल में नहीं रहती है, यानी कि ह्यूमन्स उस चेंज को कंट्रोल नहीं कर सकते हैं, वो चेंज कंटिन्यूअसली होती है, ठीक है। तो ये थे definitions. इसके बाद हम क्या समझेंगे, इसके बाद हम समझेंगे characteristics को, ठीक है। Characteristics of social change, characteristics of social change क्या है? नंबर वन पे आपको याद रखना है social change is continuous. Social change हमेशा चलती रहती है, ये कंटिन्यूअस प्रोसेस होती है, ठीक है, इसको आप कंट्रोल नहीं कर सकते। जैसे आप, आप अपने घरों में भी सुन रहे होंगे, अपने पेरेंट्स से सुन रहे होंगे, पहले ये चीज़ें एग्जिस्ट करती थी तो आज वो चीज़ें एग्जिस्ट नहीं करती, हमारे माइंड में वो चीज़ें नहीं आ सकती, हम कहते हैं ये चीज़ें तो पॉसिबल ही नहीं हुई, ये भी होंगे नहीं, लेकिन वो होते हैं, ठीक है। तो सोशल चेंजेस कंटिन्यूअस, ये कंटिन्यूअस रहती होती है, यानी कि समाज में चेंजेस कंटिन्यूअस चलती रहती है। Social change can not be stopped, इसको आप स्टॉप नहीं कर सकते हैं, ठीक है। Society can not preserve in a museum, क्योंकि सोसाइटी को आप किसी म्यूजियम में नहीं रख सकते हो, टू सर्व, ताकि आप उसको क्या बचाए, इफेक्ट से, लोगों को बचाए चेंजेस से, ठीक है। तो चेंज कंटिन्यूअस रहती है, सोशल चेंजेस कंटिन्यूअस याद रखना। Then social change is temporal, temporal मतलब change happens through the time, इसकी कंटिन्यूअस यानी रहती है इसकी process. Innovation of new things, modification, renovation of the existing behaviour, यानी कि नई। So the second, uh, characteristics of the social change is temporal. So innovation of new things, modification and renovation of the existing behavior and discarding of the old behavior patterns take time. यानी कि नई चीज़ें लाई जा रही हैं, change happens through the time. अगर आप टाइम सीरीज में चेंज देखोगे, इस टाइम पे क्या था, इस टाइम पे कौन सी चेंजेस आई, तो बहुत सारी चेंजेस आपको मिलेंगी, ठीक है। एक टाइम पे एक चीज़ें आपको मिलेंगी, उनकी मॉडिफिकेशन हो गई, नई चीज़ें आ गई, ओल्ड चीज़ें रिप्लेस हो गई, तो नई चीज़ें आई through different time.
अच्छा, यहाँ ये नोट करके लिख लेना, it is becoming not a being, a process not a product. याद रखना ये मैकलीवर ने कहा है। अगर ये Social change में आपको दिखेगा ये किसने कहा, it is becoming not a being, a process not a product, ये मैकलीवर ने कहा, ये याद रखना, ठीक है। Then social change is environmental. Environment it takes place within a geographical और फिजिकल और कल्चरल कॉन्टेक्स्ट। ये एनवायरमेंटल भी है, कैसे? ये विद इन द ज्योग्राफी किसी एरिया में होती है, किसी फिजिकल या कल्चरल कॉन्टेक्स्ट में होती है ये चीज़ें। Both these context have impact on the human behaviour. जब ये चीज़ें किसी कॉन्टेक्स्ट में होती है, कोई नई चीज़ें कॉन्टेक्स्ट किसी कल्चरल कॉन्टेक्स्ट में होती है, तो ये इम्पैक्ट करती है human behaviour. In turn man change the cultural context. कभी कभी ये भी होता है कि मेन जो इंडिविजुअल्स हैं वो भी कभी कभी कल्चरल को क्या करते हैं, चेंज करते हैं, ठीक है। कल्चरल कॉन्टेक्स्ट आप समझते हो, कुछ चेंजेस जो कल्चरल कॉन्टेक्स्ट, जो मैंने आपको न्यू टाइप्स ऑफ फैमिलीज पढ़ाई जो वेस्टर्न कल्चर में है, वो वेस्टर्न कल्चरल कॉन्टेक्स्ट में यहाँ वो चीज़ें नहीं होती, वो चेंजेस वहाँ आती है, ठीक है। न्यू टाइप्स ऑफ जैसे कुछ किनशिप्स होती हैं, कुछ रिश्तेदारी किसी कॉन्टेक्स्ट में होती है, जैसे नायर्स ऑफ केरला में मैंने आपको पढ़ाया था, ठीक है, स्पेसिफिक कल्चरल कॉन्टेक्स्ट में होती है। एनवायरमेंटल चेंजेस किसी कॉन्टेक्स्ट में ये चीज़ें आती है, कहीं पे किसी कल्चर में ये नहीं आती है, ठीक है। Social change is human change, ये ह्यूमन चेंज होती है। ह्यूमन चेंज का मतलब होता है sociological significance of the change, change consists in the fact, ये किस फैक्ट में आती है, इसका मतलब क्या होता है, that it involves human aspect. इसमें कौन होते हैं, ह्यूमन आस्पेक्ट होते हैं, ये ह्यूमन स्पेसिफिक होती है, ठीक है। The composition of society is not constant. अगर आप कंपोजिशन ऑफ सोसाइटी देखोगे वो कभी कांस्टेंट नहीं होगा। आप सोसाइटी को डिवाइड करोगे, कंपोजिशन मतलब आप रिलीजन पे डिवाइड करोगे, कितने रिलीजन हैं, आप रेसेस पे डिवाइड, इथनिसिटी पे डिवाइड करोगे, रीजन्स पे डिवाइड करोगे, कल्चर्स पे डिवाइड करोगे, तो कंपोजिशन ऑफ सोसाइटी जो है वो चेंज होता रहता है, वो एक सेम नहीं रहता है, ठीक है। अच्छा, social change results from the interaction of number of factor. Social change sir क्या Social change एक फैक्टर से आती है, सिंगल फैक्टर ट्रिगर्स पर्टिकुलर चेंज? नहीं, but it always associate with other factor. जैसे अगर आप एग्जांपल से समझोगे, आपके पास स्मार्टफोन आया है, एक स्मार्टफोन की वजह से आप देखिए कितने फैक्टर्स में चेंजेस आ गए। फिजिकली आप देख सकते हो मैप, ज्योग्राफिकल लोकेशन देख सकते हो, तो बहुत सारी चेंज आपके कल्चर में, आपकी लैंग्वेज चेंज हो रही है, आपका ड्रेस स्टाइल, हेयर पैटर्न, ये ड्रेस स्टाइल, टॉकिंग, आपका ये सारे बिहेवियर के जो ट्रीट्स है वो चेंज हो रहे हैं। इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब ये होता है कि it is always associated with other factors. इसके बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं, फिजिकल भी होता है, बायोलॉजिकल फैक्टर्स होते हैं, टेक्नोलॉजिकल फैक्टर्स होते हैं, cultural factors and other factors together being social change. ये साथ साथ समाज में चेंजेस लाते हैं। ये सब क्या होते हैं, इंटर रिलेटेड होते हैं।
Social change may be planned और अनप्लान्ड। Social change planned होती है। सर आप बताओगे सर क्या Social change हम कर सकते हैं समाज में अगर लोग चाहें? यस, प्लानड हम उसे बोलते हैं। जैसे प्लान्स बनाए जाते हैं, आपने प्लान्स इंडिया में पढ़े होंगे इकोनॉमी में, फाइव ईयर प्लान्स के तहत सोसाइटी में ये चेंजेस लाएँगे इस बार, एग्रीकल्चर सेक्टर में चेंजेस लाएँगे, इंडस्ट्रियल सेक्टर में चेंजेस लाएँगे, प्रोग्राम्स जो नीति आयोग अभी बना रहा है, ठीक है, प्रोजेक्ट्स लाए जाते हैं जैसे पोषण अभियान है जो आपको आगे पढ़ने हैं उनके तहत चेंजेस, बेटी बचाओ, ठीक है, बेटी बेटी पढ़ाओ, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, ये चीज़ें इन प्रोजेक्ट्स के तहत, ठीक है, हेल्थ के प्रोजेक्ट्स के तहत। और अनप्लानड क्या होते हैं, कभी कभी नेचुरल डिजास्टर क्लाइमेटीज हो जाते हैं, फ्लड हो जाता है, ठीक है, किसी एरिया में, तो वहाँ चेंजेस आ जाते हैं उनके हाउसेज पैटर्न्स में, उनको फिर रिहेबिलिटेट करना पड़ता है। अर्थक्वेक्स आ जाते हैं, वोल्केनिक इरप्शंस हो जाते हैं, ठीक है। और इन्हीं को हम फिर बोलते हैं short term and long term changes. Short term changes जो विदिन होती है, विदिन शॉर्ट टाइम में कुछ चेंजेस होते हैं, लॉन्ग टर्म चेंजेस जिसको ईयर्स लगते हैं या डेकेड्स लगते हैं, ठीक है। और Social changes objective term याद रखना, Social changes objective term का मतलब होता है अगर आप चेंज को मेजर करना चाहते हैं, क्या हम चेंज को मेजर कर सकते हैं? यस। ऑब्जेक्टिव का मतलब हम इसको नंबर्स में भी लिख सकते हैं, 1947 में ये थी, 1915 में ये थी, ठीक है, नंबर्स में कर सकते हैं कन्वर्ट। जैसे इस तरह से हम देख सकते हैं Social change. एजुकेशन को देखेंगे 1947 से पहले, 1947 के बाद इतनी परसेंट एजुकेशन, गर्ल्स में इतनी, मेल्स में इतनी परसेंट एजुकेशन, ठीक है। तो इसको हम ऑब्जेक्टिव टर्म्स यानी न्यूमेरिकल्स में कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो इसी के साथ आज का हमारा लेक्चर कंप्लीट होता है। तो Social change कंप्लीट हो चुका है, इसकी मीनिंग एंड डेफिनेशन जो बहुत ईजी था। नाउ इसके बाद हम अंडरस्टैंड करेंगे, after that we will understand the concept, इसकी थियरीज थोड़ा बहुत उनको भी समझेंगे क्योंकि वहाँ से भी क्वेश्चन आ सकता है। इन्होंने खाली Social change का कंसेप्ट रखा तो उसमें सारा इसकी theories, factors, causes, impacts and social change in India, ठीक है, तो उनको समझेंगे, फिर हम नेक्स्ट मूव करेंगे। ओके, thanks. और चैनल के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दी है टेलीग्राम की, जहां आप ज्वाइन कर सकते हैं for PDF material. Okay, thanks.